हालो दोस्तो आपको पता है होटल में मिलने वाला की काड़ क्या होता है अगर नहीं जानते तो प्लीज ध्यान से सुनिए होटल में मिलने वाला की काड़ जो PVC magnetic stripe की होता है जो PVC और magnetic stripe से बना होता है 4S standard, 0.76 mm thickness और या generally 3 layer से बना होता है ये plastic card आपको hotel को safe करने के लिए important है physical key से ज़्यादा safe है और इसे duplicate नहीं किया जा सकता है मतलब ये परवेश का अधिक सुरक्षी सादन है और इस card को master key भी कहा जाता है जो generally चार परकार के होते हैं sub floor master की, floor master की, general master की and ground master की चलिए आये जानते हैं sub floor master की के बारे में यह एक ऐसे key होते हैं जो एक particular floor पर only specific section of room को खोलती है और इसे GRA, guest room attendant और housekeeping staff द्वारा operate किया जाता है अगर guest अंदर से double lock कर दिया है तो इस key से ये lock नहीं खुलेगा next floor master key generally इस key का use supervisor द्वारा किया जाता है या किसी particular floor के सभी room को खोल सकती है मगर guest अगर अंदर से double lock कर दिया है तो floor master key से भी ये lock नहीं खुलेगा next general master key general master key का उप्योग generally deputy या assistant house की पर द्वारा किया जाता है या hotel के सभी floor के room को खोल सकती है यादि guest अंदर से double lock कर दिया है तो इस जेनरल master key से भी ये lock नहीं खुलेगा next grand master key grand master key का use emergency situation के लिए किया जाता है और ये hotel के सभी दरवाजों को खोलता है कैसा भी lock की नहीं हो single double सब खोलता है और इस की का control general manager के पास होता है और chief of security और executive housekeeper भी इसको उप्योग करने के लिए authorize होते हैं दोस्तों अगर वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो please like and subscribe thank you झाल